मैं कपिल कांसरमा एक बार पुन है आपके अपने यूट्यूब चैनल मैं अस्वित कपिल पर बहुत स्वागत करता हूँ आर पी एफ एसाई और कॉंस्टेबल के यहाँ पर रिजल्ट आने सुरू हो चुके हैं तो यहाँ पर बच्चों के मन में कोशन आ रहा है आज हमने सुबह ही एक वीडियो बनाई थी जिसमें बताया था रिजल्ट के बारे में तो ऊशी के कमेंट में आया कि कितने गुना बच्चे पास हो रहे हैं तो हम दोनों की जानकारी लेकाए हैं कि SI में कितने गुना बच्चे पास होंगे और साथ-साथ Constable में कितने गुना बच्चे पास कर रही है RPF SI के जो मेंसाइट है, महाँ से जो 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 यलटा रहा है उसके अनुसार RPF SI का क्या होगा physical और RPF Constable में क्या होता है physical इस बात की भी जानकरी हम लेकर आए हैं तो बढ़ते हैं ओफिशल नोटिस की तरह देखें यहाप पर यह जो है हमने की हुई है PDF डाउनलोड और PDF जो है यह है आपकी SI वाली आप पहली देख लें रोजगार सूचना से उपनिरिक्षक वाला जो विक्यापन है वो किया हमने डाउनलोड अगर इसमें चलते हैं थोड़ा नीचे की तरफ नीचे चलने के बाद पहले हम देखेंगे कितने हैं यहापर पद देखें किस जो है गुरूप में कितने पद हैं A, B, C, D, E, F यहाँ पर गुरूप है A में यहाँ पर देखें अगर पुर्सों की बात करें तो 126 पद हैं और महिलाओ की बात करें तो 52 टोटल पद हैं B गुरूप की बात करें तो 144 जो है पुर्सों के और 56 जो है यहाँ पर महिलाओ के बात हैं C गुरूप की बात करें तो यहाँ पर 287 और 12 यहाँ पर महिलाओ के बात हैं साथ साथ यहां पर D group की बात करें, तो 173 और 79 यहां पर महिलाओ के पद हैं, F E की बात करें, तो 30 जो हैं पूर्सों के और 12 यहां पर महिलाओ के पद हैं, और F group की बात करें, तो यहां पर उनसर और महिलाओ के यहां कोई पद नहीं है, टोटल पूर्सो के पद है 819 और महिलाओ के पद है कितने 301 अब यहाँ पर एक बात समझने वाली यह है कि हमारे जो रिजलिट आए हैं अभी वो E और F दो गुरूप के आए हैं और यहाँ पर अगर देखा जाए जो F गुरूप है उसमें जो पास कंड्रेट किये हैं उन्होंने वो किये हैं 645 आज सुभ़ जो हमने वीडियो डाली थी उसमें आपने देख लिया है मैंने वहाँ पर पूरी संख्या दिखाई है और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मैं दे दूंगा उस रियल्ट का लिंक आप महाँ से डाउंलोड करके देख सकते हैं साथ-साथ ए गुरूप में उन्होंने जो टोटल पास के हैं वो के हैं 424 बच्चे पास इसका मतलब अलग-अलग जो है गुरूप में अलग-अलग अनुपात आ रहा है अगर यहां F गुरूप की बात करें तो अगर हम 645 को 69 से डिवाइड कर दें तो लग-भग 11 के आसपास यहां पर बनेगा इसका मतलब यहां पर F गुरूप में हुए हैं कितने 11 गुरूपास लेकिन साथ-साथ अगर इसको हम 30 से डिवाइड कर दें तो यह लग-भग बन रहा है 14 गुना इसका मतलब यहां पर लग-भग हुए है 14 गुना पास अब यह तो जो है बोड़ी जानता है कि वो किस हिसाब से और किस गुरूप में कर रहा है बच्चे पास लेकिन जो ओफिशल नोटिस में है उसमें देखते हैं इनुने क्या कहा था उससे बिलकुल इनुने ज़्यादे बच्चे पास किये हैं तो यहां पर अगर थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और जहां पर है आपका फीजिकल की जानकरी उसको भी सात सात लेंगे देख venom यहां पर आई है मेरे माद चरण सेकंड जो है इसमें इसमें सारीक दक्सता परिक्षा पी एटी और सारीक माप पी एमटी के बारे में जानकर दीगए क्या गहा है CBT में जो मतलब कंप्यूटर बेस टेस्ट है उसमें भ्यारतियों की योगिता के अधार पर अब भ्यारती को P.O.T. और P.M.T. के लिए छेत्रिया रेलवे आर्पी F.S.F. के सम्हों में वर्गिकरत पुल रिक्त पदों के 10 गुना अब देखें इन्होंने कहा है 10 गुना बला रहे हैं तेहरे गुना बला रहे हैं 14 गुना बला रहे हैं 20 गुना बला रहे हैं यह उन पे डिपन करता है लेकिन वो दस गुना से कम नहीं बलाने के कि उन्होंने इस बात को कहा है किसमें अपने विज्यापन में तो दस गुना तो बिल्गुल निशित है तो दस गुना त देख लेते हैं यहां पर 10 गुना कम से कम होगा बिल्कुल ठीक है जी अब आगे बढ़ते हैं अपर आगे यहां इन्होंने लिखा है कि सारे दक्सता प्रेक्षण उत्रिण करना निवारी हैं देखें यहां पर पहले लिख दिया है यह जो है आपको फिजिकल पास करना बिल् रहते हैं लेकिन क्या फिजिकल और किस तरह से होना है यह भी समय लेते हैं यह बात चली है अपर निरिक्षक की बात चले और पूर्सो की बात करें तो पूर्सो को करनी है 16-100 मेटर की दोड़ और समय होगा 6 मिनट 30 सेगड़ का तो बिल्कुल आप 6 मिनट 30 सेगड़ में कर सकते हैं दोड़ को पूरा यहाँ पर कौन पूर्सों के लिए और पूर्सों के लिए ही बात करें लंबी कूद की तो बो हो जाएगी 12 फिट 12 फिट लंबी कूद भी लेनी पड़ेगी आपको और उंची कूद आपकी 3 फिट 9 इंच बिल्कुल करनी पड़ेगी आपको ठीक है जी? सासत महिलाओ के लिए अगर देख लें तो महिलाओ के लिए यहाँ पर है 800 मिटर की दोड़ और समय है उनका 4 मिनट 4 मिनट में 800 मिटर की दोड़ करनी पड़ेगी सासत लंबी कूद की बात करें तो 9 फिट और उंची कूद की बात करें तो उने भी 3 foot कूदना होगा अब यहां पर कितने आउसर किस event के लिए दे जाएंगे तोड के लिए कितने आउसर दे जाएंगे लंबी कूद के लिए कितने दे जाएंगे उची कूद के लिए ये भी बिलकुल देख लेते हैं तो पहले point में किलिए रहे तो एक चांस और मिल जाएगा उची कूद अगर आप एक बार में नहीं लगा पारें तो एक चांस और मिल जाएगा उची कूद अगर आप एक बार में नहीं लगा पारें तो एक चांस और दिये जाएगा मतलब इन दोनों के लिए कूद खे लिए आपके पास होंगे दो आवसर लेकिन तीसरा आवसर नहीं होगा कभी बच्चे ये समझें कि अवसर उन्हें तीन मिलेंगे तो तीन अवसर नहीं मिलेंगे यहाँ पर अवसर कितने मिलेंगे भया केवल और केवल दो अवसर मिलेंगे ठीक है जी तो ये थी आपकी किसकी अब कॉंस्टेबल की जानकरी के लिए भी चलते हैं ये कॉंस्टेबल का भी हमने पहले से ही कर लिया है पूरा विज्यापन डाउनलोड किसका है वह या यह कौन स्टेबल का है ठीक है इसमें भी अगर पदों की बात करें तो पहले देख लेते हैं पद कितने हैं यहां पर तोड़ा सा आगा चलने के बाद हमारे पास आ जाएंगे सारे पर यह टोटल पूरा हमारे पास लिश्ट आ चुकी है पेज नमबर 6 पर है ए बी सी डी ए ए ए एफ यह चैगरूरूप चैमें पूरसो के लिए टोटल पद आठ सो चार महिलाओ के लिए 927 पहले पूरूज और उसके बाद महिलाओ की पूरी लिश्ट है जो गूरूप है उसमें 440 पूरसो के लिए सीट है तो महिला के लिए 1301 में सीटे हैं डी गुरूप में 1046 अगर पूरसो के लिए हैं तो महिलाओ के लिए यहां पर कितनी हैं वह यहां 1006 सीटे हैं और ई गुरूप में 160 पूरसो के लिए महिलाओ के लिए 180 तो इसी तरह से अगर F गुरूप की बात की जाए तो 166 और यहां पर कोई और 4216 जो है वो महिलाव के यहाँ पर पद है अभी जो रिजल्ट आया है वो किस गुरूप का आया है वो आया है ई गुरूप का और ई गुरूप में यहाँ पर जो पास है अभी तक अभी तक जो पास के हैं हिनों ने वो के हैं दो हजार 84 बच्चे इन्होंने किये हैं पास कितने बच्चे किये हैं किस गुरूप के लिए इगुरूप के लिए और इगुरूप में अगर देखा जाए पुर्सो का रिजल्ट है वो और यहां पर पुर्सो के लिए केवल 160 सीटे हैं तो अगर मैं 2084 को डिवाइड कर दूं 160 से तो मुझे पता लगेगा कितना याएगा 13 तो यहां पर जो बुलाया है इन्होंने कॉंस्टेबल में पुर्सो के लिए इगुरूप का जो रिजल्ट आया है कितने गुना 13 गुना बच्चों को बिलाया है तो बिलकुल आप 13 गुना बच्चों को यहां पर बुलाया गया है साथ-साथ भी बात चरण सैकेंड में ही पूरी विग्यप्ति में दिया है इनोंने कि सीबीटी में अब भेट्यों को योग्यता के अधार पर अब भेट्यों को पी ओटी और पीम्टी मतलब हुई सारी दक्सता और सारी माप के लिए छेत्रे रेलवे और पीसफ के समू के वर्गिरत गुना कौन से गुरूप में जिस गुरूप का है भी रिजल्ट की गुरूप का आप बिल्कुल देख सकते हैं उसका भी यह मैहाँ पर आप लिंक दे दूँगा वीडियो के डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगा आपको उस रिजल्ट का भी लिंक आप वहाँ से कर सकते हैं उ पास आपने किया है आर्पी एस एफ या आर्पी एफ के एसाई और कॉंस्टेबल में से किसी का भी तो आप हैं बिल्कुल बदाए के पाद पहले देखते हैं कॉंस्टेबल के लिए पूर्सों के लिए क्या फिजिकल लख गया है सोले सो मिटर की दोड पाँच मिनट 35 सेकंड समय घटाया गया कहां आर्पी एफ साइ से कम रख गया है आर्पी पैसाई का था च्यμूनुट 30 सेकंड और यहां पर कर दया गया है 5 मिनट 45 सेकिड वहीं लंबी कूद 14 फिट कर दी गया है और उची फूद कर दी गया चार फिट तो यहाँ पर भी चीजे बड़ी हैं बिल्कुल सासाथ कॉंस्टेबल महिला के लिए अगर देखा जाए तो यहाँ पर 800 मिटर के दोड़ यहाँ पर भी समय घटाए गया हुआँ चार मिनट था एसाई के लिए और यहाँ पर कर दिया गया है सासाथ जो लंबी कूद है वो 9 फिट और उची कूद के लिए 3 फिट बिल्कुल लखा गया है सासाथ यहाँ पर देखा जाए कि कितने अवसर दिये जाएंगे तो वही बात पहला पॉइंट बिल्कुल देखना पड़ेगा हमें इस 1600 अपन 800 मिटर के लिए केवल एक अवसर केवल और केवल दोड के लिए आपके पास कोई दूसरा विकल्प नहीं होगा एक बाए अगर आप दोड लेते हैं और उसमें फेल होते हैं या पास जो भी रियल्ट बनता है वही अंतिम परिणाम आपका होगा दोड़गा लेकिन लम्बी कूद और उची कूद के लिए यहाँ पर भी दो अवसर दिये जाएंगे कितने अवसर याद रखना है आपको बिलकुल इस बात को कि दो अवसर दिये जाएंगे तो आप सभी अपनी अपने फीजिकल में बिल्कुल लग जाएं जिनका हुआ है पेपर अच्छा रिजल्ट नहीं आया वो भी अपना बिल्कुल भहिया तयारी में लग जाए और जिनका आ चुका है रिजल्ट वो तो बिल्कुल अपनी तयारी कर लें क्योंकि फीजिकल जो ह होना है मैं पहले ही बता चुका हूं जो रिजल्ट में भी आया है कि फरवरी के लास्ट वीक में आपको फीजिकल के लिए बुलाया जा सकता है तो लगभग एक महीन आपके पास है फीजिकल का आप सभी तयारी में लग जाएं मेरे सुपकामनाएं आपके साथ हैं किस वीडियो के नीचे जो है कमेंट करके कमेंट बोक्स बिल्कुल बता सकते हैं कि किन की बच्चों ने किया है और पượng में ग्लाव कर já में पड़ तो अभी तक के लिए कितना ही नएक्टायнов तक के लिए धन्यवारा